HI GUYS, मैं ruwhaid Shah, नाम तो सुनना होगा, नाम नहीं सुना तो लुक एट द वीडियो। तो आज की वीडियो में बात करेंगे Yamaha R7 के बारे में, इसके स्पेसिफिकेशन के फीचर्स के बारे में, क्या इसके अंदर पावर कितना है, इसमें अंदर टॉर्क कितनी आती है और इसका कार्ब वेट कितना रहेगा और क्या एक शोरूम प्राइस कितनी रहेगी और इस on road price in Mumbai, in Mumbai में जो रहता हूँ मुंबई में कितनी की पड़ेगी और लॉन्च डेट कब होने वाली इंडिया में। ओके, इसके बारे में बात करेंगे। तो, तो चलो शुरू करते हैं। जैसा कि आपको पता है Yamaha R6 India में लॉन्च होने वाली नहीं है। जो भी बंदा सोच रहा है लेने के लिए या अभी भी अभी तक रुका है आर सिक्स लेना है तो आर सिक्स लेना तो नहीं आने वाली है, क्योंकि आर सिक्स को रिप्लेस करके ही आर सेवन लॉन्च किया जा रहा है इंडिया के अंदर। ओके, जो भी इंडिया का बंदा सोच रहा है आर सिक्स लूँगा भाई, तो भाई ऐसा कभी कुछ होने वाला नहीं है, क्योंकि वो गाड़ी एक अलग ही अलग ही दुनिया में है, क्योंकि वो एक ट्रैक बाइक है, तो ट्रैक बाइक जल्दी हमारा जल्दी लॉन्च नहीं करता है इंडिया के। आपको वैसे भी पता ही है, दस साल हो गए, दस साल से आप सोच रहे, even I also thinking R six launch हो इंडिया के अंदर, पर नहीं हो रहा। तो इंजन की बात करते हैं आर सेवन के बारे में। तो इंजन शेयरिंग इंजन है इसका एम टी जीरो सेवन से। पावर की बात करें seventy three point four B H P power produce करती है ये। ओके, बहुत कम नंबर है पावर, क्योंकि आर सिक्स में बहुत सौ के ऊपर पावर मिलती है दूध, मतलब बहुत ही ज़्यादा मेजर डिफरेंस है पावर में। टॉर्क में बात करें सिक्सटी सेवन, वही टॉर्क में भी थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ रहा है कि ये आप बोलेंगे ये आर सेवन मतलब आर सीरीज़ की बाइक है या नहीं, आर सीरीज़ की ही बाइक है कि इसको कंपनी मॉडिफाई कर रही है एक स्पोर्ट्स टूरर टाइप, जैसे कि C B R six fifty R है, निंजा सिक्स फिफ्टी आर है, सो सिक्स निंजा सिक्स फिफ्टी है, मैं स्लाइडली पर टंग स्लिप होगी, तो उसके हिसाब पर ही बनाया जा रहा है। क्योंकि बेसिकली मुंबई में इंडिया, मुंबई में दिल्ली में इधर भी बाइक ये जो पसंद लेगा वो डेली यूज़ नहीं कर सकता, सो डेली वेस वाइज बाइक बना रही है तो कंपनी प्रोवाइड करी। तो उसका जैसे कि इंजन के बारे में जानते कि पावर आ, इसकी बात करते हैं इसकी आ, इसके अंदर क्या क्या स्पेसिफिक दिया है। तो इसमें कुछ कंट्रोल्स दिया है, राइडिंग मोड्स दिया, आपको सब पता है। देखो दस लाख की बाइक में मिलेगा ही आपको राइडिंग कंट्रोल्स मोड्स सब तो मिलने वाला ही है, कॉमन सी बात है। खुद मिले। लाइट्स की बात करें जैसे डी आर एल लाइट्स आगे दो मिलती है। डी आर एल लाइट थोड़ी हटके दी हुई है, जो कि आर सिक्स में आती है वैसी अपर में आती है यहाँ पे, ऐसी वैसे नहीं है, साइड में ऐसी शार्क टाइप दी हुई और बीच में एक बाई फ्यूजन जो एम टी फिफ्टीन का जो एम टी जीरो सेवन का जो हेडलाइट है एक ही सिंगल दिया है। लाइट वॉज ऑसम इन, मतलब आप ट्रैक पे चलाओ तो आपको बहुत अच्छा विजिबल मिलेगा। ओके, पर अब रात को चलाते हो तो इतना विजिबल नहीं मिलेगा, पर लुक्स डूट एकदम बाइक है ना एकदम अलग दिख के आएगी, ऐसे इसके लुक्स है और स्पेसिफिकली ब्लैक कलर में क्या दिखती है। और साउंड की बात करें तो पैरेलल ट्विंस आती है, आपको पता है पैरेलल ट्विंस भाई, पैरेलल ट्विंस मैं बोला इनलाइन फोर आएगी, इनलाइन फोर नहीं आ रही, पर पैरेलल ट्विंस इंजन आ रहा है, मतलब निंजा थ्री हंड्रेड सी सी जो है उसके साथ साउंड आएगा, पर थोड़ा बेसी रहेगा क्योंकि थोड़ा सेगमेंट पावर की वजह से और थोड़ा इंजन के बड़ा डिस्प्लेसमेंट की वजह से पावर थोड़ी बेसी साउंड आएगी। ओके, जो और एग्जॉस्ट की बात करें, इसके अंदर अंडे बेली हाफ अंडे बेली एग्जॉस्ट, इसको हाफ अंडे क्यों बोलते हैं एग्जॉस्ट पता है कि जो ऐसा जो एग्जॉस्ट में ऐसा रहता है यहाँ पे थोड़ा हाफ इतना बाहर आता है। आप जो ब्रेक्स मारते हैं साइड में, जो ब्रेक घेर पैक रहता है वहाँ पे थोड़ा थोड़ा बाहर रहता है थोड़ा, इसको इसको बोलते हैं हाफ एग्जॉस्ट, अंडर बेली एग्जॉस्ट, पूरा नहीं रहता। जैसे कि आप rc200 में देखे रहेंगे पूरा उसकी जो पाइप की नली बाहर आती है, वैसा वैसा नहीं है, थोड़ा इसका पूरा सेगमेंट थोड़ा जो मेटल है जो बाहर लिया है। तो एग्जॉस्ट थोड़ा बाहर है, पर एग्जॉस्ट सुनने में बहुत अच्छा है। आप फॉरेन में जो लॉन्च हुई बाइक आप देख सकते हो, ठीक है, इंडिया में नहीं हुई है, ठीक है। अब बात करते हैं इस बाइक का कंप्यूटर कौन है, मतलब कंप्यूटर आपको वैसे पता है C B R six fifty R है, निंजा सिक्स फिफ्टी है, और जेड एक्स सिक्स आर नहीं होगी क्योंकि पावर भाई वैसे दी हुई नहीं है इसके अंदर, जैसे कि सब लोग सोच रहे थे ऐसी पावर और टॉर्क नहीं दिया, तो इनके दो ही रहेंगे। एप्रिला भी लॉन्च होएगी तो एप्रिला भी लॉन्च है तो एप्रिला भी बोल नहीं सकते। इंडिया में इसके राइवल इसके C B R six fifty R और निंजा सिक्स फिफ्टी ही रहेगी, ठीक है। तो बात करते हैं इसकी प्राइसिंग की। देखो on papers was they are showing in the ten lakh rupees price, मतलब ex showroom price ten lakh rupees है। बहुत ज़्यादा ज़्यादा ही प्राइस है, मैं मेरे को लग मेरे को लग रहा है क्योंकि दस लाख की बाइक और पावर और टॉर्क मतलब बहुत कम है इसके अंदर, दैट्स वाई लग रहा है। और इसमें इनलाइन फोर सिलेंडर भी नहीं है, ठीक है, इसलिए मेरे को लगता है प्राइस थोड़ा हैवी साइड है। ऑन रोड की प्राइस करें तो आपको दो लाख रुपया चल देगा आपका इसमें अंदर। दो लाख की आप सेकंड में कोई भी बाइक ले, एलिमेंट टू थ्री नाइन्टी मिल जाएगी आपको दो हज़ार अठारह का मॉडल, ठीक है। जो फैक्ट बता रहा हूँ क्योंकि ये कोई प्रमोशन वाली वीडियो नहीं है, फैक्ट बता रहा हूँ मैं। और तो मतलब आपको बारह लाख, बारह बारह लाख फोर्टी थ्री थाउजेंड की आपको पड़ जाएगी ऑन रोड, ठीक है, लॉन्च हुई तो। लॉन्च डेट फिक्स बता नहीं सकता कब लॉन्च होने वाली, क्योंकि पिछले बार मैं बताया था मैंने आर थ्री के बारे में, तो वो टाइम पे लॉन्च नहीं हुई थी, तो सब लोग मेरे को नीचे गाली दे रहे थे। इस बार नहीं बताऊँगा, प्रॉपर डेट आएगी तो बताऊँगा मैं, ठीक है, क्या है। तो ये बाइक लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। फर्स्ट ऑफ बता दूँ मैं YAMAHA का, YAMAHA के भी बहुत दोस्तों के बाइक है, R one five V three है, बहुत सारे बाइक है, तो उन लोग की कंप्लेन ये रहती है कि YAMAHA सर्विस चार्ज बहुत ज़्यादा प्रोवाइड करता है आफ्टर फाइव फाइव सर्विस के बाद। तो ये सोच रहे हो भाई r7 है तो सर्विस कॉस्ट तो सोच लो तुम्हारा एक पोको एक्स थ्री फ़ोन ले इतनी सर्विस कॉस्ट चली जाएगी, इतना सोच के रख लो। और ये प्राइस में आपको जेड जेड नौ सौ मिलेगी जो नेकेड है, ठीक है। स्पोर्ट्स बाइक की बात करें तो नेकेड बाइक में बहुत डिफरेंस है, ठीक है। और हैंडलिंग बहुत अच्छी मिलेगी r7 में, मेरा दावा है इसके अंदर, क्योंकि इसका वेट वन एटी एट के जी है F one litre two litre petrol के अंदर। बाकी फुल टंकी करेंगे तो थोड़ा सा दो मतलब दो के जी बढ़ जाएगा, ओके। वेट बहुत अच्छा और बहुत लीन टाइप उसकी बॉडी है, फ्रेम्स इसकी, ओके, क्योंकि आप ज़्यादा हैवी फ्रेम मतलब जैसे कि C B R six fifty R में कैसा बाहर साइड में बॉडी लटकी हुई रहती है, वैसी बॉडी नहीं है, स्लाइडली ऐसे ऊपर से जाती है शार्क टाइप ऐसी बॉडी, तो कॉर्नरिंग में बहुत मज़ा आएगी कॉर्नरिंग मारने। और मैं होता मैं मेरे पास होता दस लाख रुपये में तो मैं लेता ये बाइक डेफिनेटली।
आखिर मेरे को ब्यूटी का बहुत शौक है, बाइक बहुत दिखने में कड़क है तो लेता था, पर मैं मुंबई में रहता तो ऐसा मेरे को ये लगती नहीं ये बाइक लेना चाहिए। आप थोड़ा और पैसा इन्वेस्ट करके हाई बजट भी ले सकते हो कि तेरह लाख की बारह लाख की ऑन रोड पड़ी थी तो और चार लाख डाल दो और हाई बजट ले लो नई वाली ट्वेंटी ट्वेंटी वन वर्जन। तो वीडियो पे एंड करते हैं guys. I hope you like the video, please make sure subscribe to my channel. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।